Hello learners, welcome to channel. तो अगर आप भी AKTU और उससे एफिलिएटेड कॉलेज में btech कोर्स में एडमिशन चाहते हैं और आपने joint entrance examination JEE main 2023 का एग्जामिनेशन दिया था, तो आप जो है counselling के लिए अप्लाई कर सकते हैं। AKTU में btech कोर्स में एडमिशन के लिए counselling स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर और बायोटेक ब्रांच को छोड़ के बाकी जो भी ब्रांचेज हैं जिसके लिए आपने जेईई मेन 2023 का एग्जामिनेशन दिया होगा, उसके लिए यहाँ पर जो है counselling शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो टेंटेटिव शेड्यूल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Uttar Pradesh technical admission counselling 2023 BTech first year excluding agriculture and biotech admission through JEE mains, यानी कि आपने जेईई मेंस का एग्जामिनेशन दिया था तो उसके जरिए आप यहाँ पर counselling कराकर अपना एडमिशन जो है कंफर्म करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको याद रहे कि 4 राउंड होंगे, 5 और छठा भी राउंड है, लेकिन जो राउंड 1 टू 4 में पार्टिसिपेट करने के लिए सिर्फ एक ही बार आपको रजिस्ट्रेशन करने का मौ-, मौका मिलेगा, वो भी पहले राउंड में, यानी कि सभी राउंड के लिए सिर्फ एक ही बार आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, वो भी पहले राउंड में। तो राउंड 1 जो है वो 24 जुलाई 2023 से 5 अगस्त 2023 को दोपहर 3 बजे तक जो है ये कंडक्ट कराया जाएगा राउंड 1। तो राउंड 1 के लिए रजिस्ट्रेशन जो है वो 24 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, 5 अगस्त तक होगा। तो registration, payment of fee, document upload, ये तीनों ही एक्टिविटी आपको 24 जुलाई से 5 अगस्त के बीच में कर लेनी होंगी। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा राउंड 1 का, वो 25 जुलाई से 6 अगस्त तक जो है चलेगा, यानी कि 24 जुलाई को आपने रजिस्ट्रेशन किया, डॉक्यूमेंट अपलोड किया, तो 25 जुलाई को ही जो है आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कंडक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर कोई क्वेरी होगी तो 25 जुलाई से 7 अगस्त के बीच में आपकी क्वेरी को रिस्पॉन्ड किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो भी 25 जुलाई से 9 अगस्त के बीच में होगा। उसके बाद जब आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाता है, यानी आप रजिस्ट्रेशन करते हो, रजिस्ट्रेशन का फी जो है पे करते हो, डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो, डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाता है, उसके बाद आपको जो है चॉइस फिलिंग और लॉकिंग का मौका दिया जाएगा। तो चॉइस फिलिंग और लॉकिंग का जो राउंड 1 का है वो टेंथ अगस्त से थर्टीन्थ अगस्त 2023 के बीच में आपको मौका मिलेगा। 10 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में आप जो है चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग कर सकेंगे, यानी कि कौन सा आपको जो है कॉलेज चूज़ करना है। तो जो भी आपको पहले वहाँ पर रैंकिंग के वाइज आपको जो है अपने आप कॉलेज को चूज़ करना है, यानी कि जो पहले नंबर पे आप रखेंगे पहले आप उसके लिए प्रेफर किया जाएगा, उसके बाद दूसरे नंबर पे, उसके तीसरे नंबर पे आप यहाँ पर कितने भी कॉलेजेस चूज़ कर सकते हैं। तो आपको टॉप कॉल पहले नंबर पे उसी कॉलेज को रखना है जो कि आपकी प्रायोरिटी में पहले नंबर पे है। उसके बाद फोर्टीन्थ अगस्त को सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा राउंड 1 के लिए, सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। जैसे ही सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा उसके बाद आपको जो है कंफर्मेशन फ़ी जो होती है वो पे करनी पड़ेगी। सीट कंफर्मेशन फ़ी 20,000, 12,000 आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग है। एस सी एस टी है तो 12,000, जनरल है तो 20,000 आपको जो है पे करना पड़ेगा। तो 14 अगस्त से 16 अगस्त 2023 तक जो है आपको अपनी सीट कंफर्मेशन फ़ी पे कर लेनी होगी। उसके बाद फिर आपको जब सीट कंफर्मेशन फ़ी पे कर देंगे तो फ्रीज या फ्लोट आपको ये करने का मौका मिलेगा, यानी कि आप अपनी सीट को फ्रीज करना चाहते हैं, यानी कि उसी कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं जिसमें आपको सीट अलॉट हो गई है, या फिर आप जो है राउंड 2 में जाके पार्टिसिपेट करके जो है कॉलेज को चेंज करना चाहते हैं। तो अगर फ्रीज करना है यानी कि सीट कंफर्म करनी है तो फ्रीज, सीट को फ्लोट करना है यानी कि दूसरे राउंड में जाकर दूसरे कॉलेज के लिए ट्राई करना है तो फ्लोट ऑप्शन चूज करना होगा। तो फोर्टीन अगस्त से सिक्सटीन अगस्त के बीच में ही वो भी आपको काम करना है। तो ये राउंड 1 हो गया कि रजिस्ट्रेशन करके फी को पेमेंट करके डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। 24 जुलाई से 5 अगस्त के बीच में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा।
चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग 10 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में होगी। उसके बाद 14 अगस्त को, 14 अगस्त को सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। सीट अलॉटमेंट की फ़ी आपको 14 अगस्त से 16 अगस्त के बीच में पे कर देनी है और विलिंगनेस जो है कि फ्रीज करना है, जो सीट अलॉट हुई है या फिर फ्लोट करना है, वो 14 अगस्त से 16 अगस्त के बीच में ही आपको करना होगा। उसके बाद राउंड टू हो जाएगा। राउंड टू में वो कैंडिडेट जिन्होंने फ्लोट किया है या फिर जिनको सीट अलॉट नहीं हुई, वो कैंडिडेट राउंड टू में आ जाएंगे। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग यहाँ पर सीधे होगा, यानी कि जो उन्होंने राउंड वन में चॉइस फिलिंग की थी उसमें अगर उनको कुछ चेंजेस करना है, कोई कॉलेज को ऊपर नीचे करना है, तो वो अल्ट्रेशन यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद वो लॉक करेंगे सेवनटीन अगस्त से एटीन अगस्त के बीच में। उसके बाद उनकी चॉइस लॉकिंग जो है उसके बेसिस पे नाइनटीन अगस्त को उनका सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। अगर वो फ्रीज या फ्लोट करते हैं 19 अगस्त से 20 अगस्त के बीच में करना है। सीट कंफर्मेशन फी भी 19 अगस्त से 20 अगस्त के बीच में करना है। अगर उनको काउंसलिंग से विड्रॉ करना है, यानी कि काउंसलिंग से बाहर जाना है, तो उस केस में भी 19 अगस्त से 20 अगस्त के बीच में उनको ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर वो काउंसलिंग से बाहर जा सकते हैं। अगर उन्होंने बीस हज़ार दिया था तो पंद्रह हज़ार रुपये वापस हो जाएगा, बारह हज़ार रुपये दिया था तो नौ हज़ार रुपये उनको वापस हो जाएगा अगर वो राउंड टू से विड्रॉ करते हैं। ठीक है, काउंसलिंग में राउंड टू से विड्रॉ करते हैं तो बीस हज़ार दिया था तो पंद्रह हज़ार वापस मिलेगा, बारह हज़ार दिया था तो नौ हज़ार वापस मिलेगा। और वहीं पे जिनको सीट अलॉट हो गई है, राउंड वन में सीट अलॉट नहीं हुई थी, राउंड टू में सीट अलॉट हो गई है, वो फ्रीज या फ्लोट करना चाहते हैं तो वो भी उन्नीस अगस्त से बीस अगस्त के बीच में होगा। उसके बाद ऐसे कैंडिडेट जिनको अभी भी राउंड टू में भी सीट अलॉट नहीं हुई या फिर उन्होंने फ्लोट ऑप्शन चूज़ किया था तो वो राउंड थ्री में आ जाएंगे। अब राउंड थ्री में यहाँ पर जो है उनको अपने चॉइसेस को चेंज करने का आखिरी मौका मिलेगा। ऑनलाइन चॉइस लॉकिंग 21 अगस्त से 22 अगस्त के बीच में होगी। Last option to change the choices, the choices filled will also be treated for further round including internal sliding. अब यहाँ पे जो भी आप चॉइस फिल कर देंगे वो फाइनल होगा। वही अगर आपको राउंड थ्री में सीट नहीं अलॉट होती उसी चॉइस को फाइनल माना जाएगा, यानी कि राउंड थ्री में जो आप चॉइस फाइनल कर देंगे वही राउंड फोर में भी कंसीडर किया जाएगा। राउंड फोर में आपको चॉइस चेंज करने का मौका नहीं मिलेगा। राउंड थ्री में चॉइस को चेंज करने का आखिरी मौका है इक्कीस अगस्त से बाईस अगस्त के बीच में। उसके बाद सीट अलॉटमेंट जो है यहाँ पर तेईस अगस्त को हो जाएगा। यहाँ पर याद रहे कि candidate with first choice allotted will be auto freeze, यानी कि अगर आपने पहले नंबर पर कोई कॉलेज सेलेक्ट किया था और वही कॉलेज आपको अलॉट हो जाता है तो वहाँ पर ऑटो फ्रीज हो जाएगा, यानी कि अब आपको उसी में एडमिशन लेना होगा। उसके बाद जो है आपको सीट कंफर्मेशन फी तेईस अगस्त से चौबीस अगस्त के बीच में पे करनी है। और अगर कोई कैंडिडेट राउंड थ्री से विड्रॉ करता है, काउंसलिंग से बाहर जाना चाहता है राउंड थ्री में, तो उसको फिर अगर बीस हज़ार दिए थे तो दस हज़ार मिलेगा और अगर बारह हज़ार दिए थे तो छः हज़ार रुपये वापस मिलेगा और वो काउंसलिंग से बाहर जा सकता है तेईस अगस्त से चौबीस अगस्त के बीच में। वहीं पर अगर आपको जो है यहाँ पर सीट मिली है तो आपको सीट कंफर्मेशन फी तेईस अगस्त से चौबीस अगस्त के बीच में पे करनी होगी। उसके बाद mandatory physical reporting at the allotted institution for freeze candidate up to round three चौबीस अगस्त से पच्चीस अगस्त, तो ट्वेंटी फोर्थ अगस्त से ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त के बीच में आपको अपने अलॉटेड कॉलेज में जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर आपको रिपोर्ट कर लेना है। हालांकि यहाँ सजेशन ये रहेगा कि जैसे ही आपका सीट कंफर्म हो जाता है, सीट अलॉट हो जाता है, आप फ्रीज करते हैं, आप तुरंत जो है अपने कॉलेज में रिपोर्ट कर लीजिए। लेकिन यहाँ पर जो है गाइडलाइन के अकॉर्डिंग राउंड थ्री जो कंप्लीट होता है उसके बाद चौबीस अगस्त से पच्चीस अगस्त के बीच में आपको अपने कॉलेज में रिपोर्ट कर लेना है। फिर राउंड फोर जो है वो सीट अलॉटमेंट होगा सीधा, वहाँ पर ऐसे कैंडिडेट को जिनको राउंड थ्री तक कोई सीट अलॉट नहीं हुआ, अब राउंड फोर में उनको जो है फाइनली सीट अलॉट करके दे दिया जाएगा और वो फ्रीज होगा, यानी कि यहाँ पर उनको फ्लोट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। क्लियर। तो राउंड थ्री तक ही आप जो है काउंसलिंग से विड्रॉ कर सकते हैं, राउंड थ्री के बाद आप काउंसलिंग से विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। जो कॉलेज मिलेगा वो फ्रीज होगा और वहाँ पर आपको जाकर एडमिशन लेना होगा। तो राउंड फोर में सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट सत्ताईस अगस्त को आ जाएगा। उसके बाद आपको जो है कंफर्मेशन फी बीस हज़ार या बारह हज़ार रुपये कैटेगरी के अकॉर्डिंग सत्ताईस अगस्त से अट्ठाईस अगस्त के बीच में पे करना होगा और अट्ठाईस अगस्त से उनतीस अगस्त के बीच में आपको अपने कॉलेज में रिपोर्ट कर लेना होगा। उसके बाद इंटरनल स्लाइडिंग होगा, वो भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के लिए ही है सिर्फ। तो online willingness for internal sliding only for government institute, only for physical reported students in government institute, यानी कि अगर आपको गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट अलॉट हुआ है और वहाँ पर आप इंटरनल स्लाइडिंग करवाना चाहते हो तो वहाँ पर जो है अट्ठाईस अगस्त से तीस अगस्त के बीच में आप जो है ऑनलाइन विलिंगनेस दे सकते हो। इकतीस अगस्त को जो है अलॉटमेंट आ जाएगा और उसके बाद फिर इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को ही कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में कितने सीट्स वैकेंट हैं उसके लिए जो है यहाँ पर नोटिस आ जाएगा, उसके लिए स्पेशल राउंड कंडक्ट कराया जाएगा। तो वहाँ पर राउंड सिक्स और राउंड सेवन ये दोनों ही क्या है, ये तभी होंगे अगर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में सीट्स वैकेंट होंगी। क्लियर। राउंड फोर और फाइव के बाद अगर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में सीट्स वैकेंट होंगी तो राउंड सिक्स और सेवन जो है स्पेशल राउंड कंडक्ट कराया जाएगा। तो राउंड सिक्स में अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो एक सितंबर से तीन सितंबर के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। स्पेशल राउंड फी जो है वो एक सितंबर से तीन सितंबर के बीच में आपको पे करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक सितंबर से तीस सितंबर के ही बीच में होगा। फिर चॉइस फिलिंग एक सितंबर से चार सितंबर के बीच में, सीट अलॉटमेंट पाँच सितंबर को हो जाएगा और पाँच सितंबर को ही राउंड टू के लिए जो है स्पेशल राउंड टू के लिए जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा। यानी कि अगर राउंड सिक्स के बाद भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में सीट्स रह जाती है तो राउंड सेवन जो है कंडक्ट कराया जाएगा। तो राउंड सेवन के लिए जो है रजिस्ट्रेशन छः सितंबर से सात सितंबर के बीच में, फीस जो है सात छः सितंबर से सात सितंबर के बीच में, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी छः सितंबर से सात सितंबर के बीच में। उसके बाद चॉइस फिलिंग छः सितंबर से आठ सितंबर के बीच में, सीट अलॉटमेंट नौ सितंबर को आ जाएगा और फिजिकल रिपोर्टिंग जो है यानी कि आपको अपने कॉलेज में ग्यारह सितंबर 2023 तक जो है वहाँ पर फिजिकली रिपोर्ट कर लेना है जो भी आपको गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन अलॉट हुआ है। तो यहाँ पर आपको याद है कि ये जो डेट्स है वो सब्जेक्ट टू चेंज है, यानी कि इसमें अमेंडमेंट किए जा सकते हैं। तो आपको जो है वेबसाइट पर चेक करते रहना होगा। UPTAC जो है इस वेबसाइट पर जो है आपको काउंसलिंग से रिलेटेड सारी जानकारी वहाँ पर मिलेगी, वहीं पर काउंसलिंग कंडक्ट कराई जाएगी। और जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में जो सीट्स वैकेंट होंगी उनके लिए अलग से जो है ऑनलाइन पोर्टल जारी किया जाएगा, जहाँ पर जाके आप डायरेक्टली एडमिशन ले सकते हैं अगर काउंसलिंग के बाद प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में सीट वैकेंट रहती है तो। तो टोटल यहाँ पर सेवन राउंड की डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। राउंड वन में ही आपका रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी है अगर आप राउंड वन, टू, थ्री और फोर में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। उसके बाद राउंड फाइव जो है वो सिर्फ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में इंटरनल स्लाइडिंग के लिए है और सिक्स और सेवन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के लिए है अगर जो है वहाँ पर सीट वैकेंट रहती है तो। ये सिक्स और सेवन जो है ये स्पेशल राउंड है। तो काउंसलिंग की फीस की बात करें तो बीस हज़ार या फिर बारह हज़ार रुपये आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पर पे करने पड़ेंगे और रजिस्ट्रेशन फीस जो होती है वो वन थाउजेंड रुपीज़ होती है। Wish you all the best, keep watching.